उन सबीका मैं बहुत बहुत दिन्यवान दिया भी करता हूँ कि आप अपने बहुत जिमेश की इस समय में से समय निकाल कर इस गाउं में पहुचे हैं और हमें बगवान देव नरायन जी के बारे में जादे भी सर्थ से नहीं लेकिन पिर भी बहुत कुछ जानने को मिला था अभी हमारे से पूरे बखता कह रहे दे कि सायथ बड़े बजुर्ग जानते होंगे उगे बगवान देव नरायन कोन थे लेकिन मैं आपको अखिकत से अउगत कराना चाहता हूँ कि पड़े बुजुर्गों से जाद है आज के नोजवान देव नरायन जी के बारे में जानते हैं क्यों क्योंकि सोसल मीडिया का जवाना है राजस्तान से जितने भी हमारे सासी जुड़े हुए हैं फेस्बूक वाटसप के जरिए आज उन्हें की बजूलत हम लोग जो है भगवान देव नरायन को जान पाए हैं पिछले साल की बात है जब इसी गाहों में पुष्टकाल्य के बारे में विचार हुआ तो विचार हुआ कि किस नाम पर पुष्टकाल्य का जिर्मान किया जा समाच पूरे देश में पूझता हैं इसके जहर जहने पर मंदीर हैं कियो नहीं के नाम पर एककुस्तकाल्य का जिर्मान कर दे क्योंने उस्के नाम से समाज मेंएट जाघर की लाने का कम करें तर नहीं हो सकता मंदिर मस्जिदों में हम उलजकर रह जाएंगे मंदिर मस्जिद में हम दोनों संपर्दायों हिंदु मुस्लमान गुजरों को नहीं लेकर आपाएंगे लेकिन अगर हम बगवान देव नरायन के नाम से खुस्तकाल्य बनाएंगे तो उस खुस्तकाल्य में दोनों संपर्दा हिंदु मुसलमान दोनों के गुजर बच्चे आगर पढ़ेंगे और अपना घ्यान वर्दन करेंगे और अपने लक्से को प्राप्स करेंगे इसलिए हमने सोचा कि बगवान देव नरायन का मंदिर बनाने से पहले उनकी समर्ति में एक पुस्तकाले का घिर्मान किया जाए औ पाठक नहीं मिल पाते हों तो है विल्गों सबसे जुरूरी चीज है किसी पुस्तकाले के अंदर अच्छी पुस्तके होना और उसके साथ साथ अच्छे पाठ्कों की भी जब तक पाठ्ख नहीं मिलेगे तब तक ए सक मैह मैं तवीन हो जाएगा उसके अंदर जब तक पाठत नहीं जाएगा लेकिन इस पुष्टकाल्य में साम के समय जब भी हमने देखा है पढ़ने वाले बच्चे मिलें अपना अग्यान वर्धन लगाता रहें इस पुष्टकाल्य के माध्यम से करते हैं और भगवान देव नरायन जो कि हमारे इतने सम्मानित रहे हैं जिनकी पूजा होती है साडूमाता जिनके बारे में यहां के लोगों को नहीं पता था आप ने मैं दन्यवाद की आपकी करना चाहता हूँ आप लोगों का जिनों ने उनके बारे में बताया और आप से बिंती है कि एक बार जैसे आप कहें कि हम भगवान देव नरायन की कथा करवाना चाहते हैं एक मोखा में सेद्र में दीजिए ताकि हम अग सेद्र के सभी और गाहों जरी उसके बारे में पढ़ते रहते हैं जब नाम गुजर देव एदोनिश्चित रूप से गुजरों ने बनवाया हुगा गुजर नाम ऐसे ही किसी मंतिर के सामने नहीं चुड़ गया हमारे नाम पर गुजरों के नाम पर बहुत सी स्थानों के नाम है लेकिन इत्यास नह ले लोग नहीं मौजूद थे इसलिए हमारा इत्यास लगातार दवाया गया कि हमारे इत्यास की वजाये इत्यास पढ़ाया जाता है जो कुजरों का गुरव में इत्यास रहा है आज इनकी बात है सुबह के ताइम में मुरेना जीला मद्या पर देश्मे 6 योगीनी मंदिर वें वेने इसके ऊडित तो तो रिखा हुआ था कि मंदिरों को मिलता तो दोनों cu और परतिहार मस्कारों को सब्सक्राइब से पड़ाय क्यों कि वि क्योंस में आपका एक बंस दिखाई देता है दुर्जर परतियार उसको भी लगातार समाप तरने की कोशिस्य हो रही है जब तक हम जागरूप नहीं होगे तब तक हम अपने इध्यास को बुने जीवित नहीं कर पाएंगे और अपने इध्यास को नहीं बचा पाएंगे दूसरी एक और बात मै परतिया जाएगा अगर हम इस फिल्म का विरोध नहीं करेंगे क्यों क्यों कि आज के टाइम में इध्यास पढ़नेगी का समय जलतर लोगों के पास नहीं है लेकिन फिल्में जरूर देखते हैं अगर किसी फिल्म में उसको राजपूद बता दिया तो हम क्या करेंगे चो क्या जाएगा हमारा चोहानों का जब उसको राजपूद करार दे दिया जाएगा तो मेरा आप सभी से एक और निवेदन है कि इस फिल्म के पंड़ने से पहले हमें अपना विरोध प्रतर्थन अपना विरोध जरूर दिखाना होगा और हर जिले में जहां पर भी गुजर ह है वहाँ पर अपने अपने डियमों को क्या पंड़ेना पड़ेगा इस फिल्म के बारे में इस पर तुरंत रोग लगाई जाए दूसरा एक और मैं बताना था हूं प्रतिहार राजाओं के त्वारा मुरेना मद्यप्रदेश में 200 स्थिव मंदिरों का निर्मान करा गया थ जिनको बटेश मंदिर कहते हैं और उन पाड़ियों पर मंदिर बने हुए हैं मंद्यप्रदेश में उनमें लगातार खलन का काम चल रहा है है। जब मंदिरों इन पाणियों के ऊपर मंदिर बने वह इंवे तो नहीं रहेगे तो उनी मंदिरों को पचाने की मोहीम छिड़ी हुई है क्योंकि मैं घिल भाते पीर गूजर महासबा का प्रदेष उबादेशनुँ अगर कहीं पर आप सबकी जरुत पढ़ती है उन मंदिरों को संद्रक्षन दिलाने के लिए आप सब लोग हमारी मासवा के साथ में खड़े मिलें अपने अक्सेद्र में गाओं का जोगरा में बहुत से लोग यहां से भी गए होंगे हैं लेकिन एक और बात बता जाता हूं क्योंकि हमने प्रोग्राम किया महासवा का देशाम हर साल करते हैं हमें उनकी मनानी चाहिए नहीं तो कोई और आएगा हमारा इध्यास दूरा कर ले जाएगा अपने इध्यास को अगर बचा के रखना है तो अपने आपको हमें वर्तमान में साथिक करना पड़ेगा अपने नाम से अपने अपसेद्र में चोरायों के नाम सड़कों के नाम मोहलों के नाम रखने पड़ेंगे हमारे बचुरगी तो ऐसे था उनके नाम से तो देश और परदेशों के नाम हैं वह सामली की बात है दो साल पहले सामली में सभी चौक और सड़कों के नाम भुशित हुए लगभघर फिरादी के नाम से गलिया हैं लेकिन इस सामली जन्पद के अंतर 84 गांपूजरों के हैं किसी भी बूजर के नाम से गली या एक मोहले का नाम नहीं रखा गया क्या हम इस भीर नहीं है एक तरब तो हम अपनी सबसे बड़ी राजनीती बताते हैं कि हम चोहानों का पूरे जनपद में ढंका बोलता है राजनीती में कि हम एक्चोंग भी ले पाए अपने किसी भी कूचर के लिए अगर हम इन चीज़ों पर अभी ध्यान नहीं देंगे तो इत्यास से दीरे-दीरे हमारा नाम मिट जाएगा इसलिए सभी से मिंती है कि एक रहिए और अपने समाज के लिए जहां भी संगर्स किया और सकता पड़े आप संगर्स कीजिए और मुझे इस मंच से बोलने के लिए समय देने के लिए जो संचाल होते हैं उनका भी बहुत बहुत धन्यावाद करता हूं जैसरी देव नौराजी हवाओं पर ही हमेशा एजाम रख करने चलना हवाओं पर ही हमेशा एजाम रख करन कौन करता इसका आप तो जैराजीती में पकड़ रही है आप करते हैं करो आगे हम आपके साथ रहे हैं आई आप जो है कुछ प्रदिभाएं हैं